क्या तू मुंबई या फिर दूसरे बड़े शहर गए हो? Have you ever been to Mumbai or any other metro city? जब अंग्रेजी बोलने की बारी आती है, मैं अटक जाता हूँ. When it comes to speaking English, I fumble. जब अंग्रेजी बोलने की बारी आती है, मैं अटक जाता हूँ. When it comes to speaking English, I fumble. जब पढ़ने की बारी आती है, वह रोने लगता है. सिर्फ शिकायत करने से काम नहीं चलेगा. Only complaining won't work. सिर्फ शिकायत करने से काम नहीं चलेगा Only complaining won't work मुझसे drive नहीं होता I get failed to drive मुझसे drive नहीं होता I get failed to drive उनसे खेला नहीं जाता They get failed to play उनसे खेला नहीं जाता They get failed to play मैं उसकी गलतियों का हिसाब नहीं दे सकता I can't account for his mistakes मैं उसकी गलतियों का हिसाब नहीं दे सकता I can't account for his mistakes यह दवा आपके दिमाग पर असर डाल सकती है This medicine can act on your brain यह दवा आपके दिमाग पर असर डाल सकती है This medicine can act on your brain तुम्हें इस सुझाव पर अमल करना चाहिए You should act on this suggestion तुम्हें इस सुझाव पर अमल करना चाहिए You should act on this suggestion उमीद मतारो, ऐसा मा का फिर आएगा Don't lose hope, there is always next time उमीद मतारो, ऐसा मा का फिर आएगा Don't lose hope, there is always next time दुखी मतो, तुम्हारा वक्त जरूर आएगा Don't feel sad, your time will surely come जरूरत से ज़्यादा कोशिस मत करो, इससे कुछ नहीं होगा Don't try too hard, it won't help ना उसने केवल घर की सफाई की, बलके खाना भी खाया Not only did she clean the house, but also cooked food ना उसने केवल घर की सफाई की, बलके खाना भी बनाया Not only did she clean the house, but also cooked food ना केवल उसने परिक्षा पास की, बलके टॉप भी किया Not only he passed the exam, but also topped it ना केवल उसने परिक्षा पास की, बलके टॉप भी किया Not only he passed the exam, but also topped it क्या आप मुझे नजदी की अस्पताल का रास्ता बता सकते हैं? Could you tell me the way to the nearest hospital? क्या आप कीमत कम कर सकते हैं? क्या आप कीमत कम कर सकते हैं यह मेरे लिए थोडा महँगा है यह मेरे लिए थोडा महँगा है यह मेरे बज़ट में नहीं है this is not in my budget यह मेरे budget में नहीं है This is not in my budget क्या आप इसकी कीमत पचास रुपए कम कर देंगे Can you reduce the price by 50 rupees क्या आप इसकी कीमत पचास रुपए कम कर देंगे Can you reduce the price by 50 rupees चाहे बारिश हो या धूप हम पिकनिक पर जाएंगे Whether it rains or shines We will go on the picnic चाहे बारिश हो या धूप हम पिकनिक पर जाएंगे Whether it rains or shines We will go on the picnic वा इतना थका हुआ था कि तुरन सो गया He was so tired that he fell asleep immediately वा इतना थका हुआ था कि तुरन सो गया He was so tired that he fell asleep immediately खाना इतना स्वादिश्ट था कि सबने तारिफ की The food was so delicious that everyone praised it खाना इतना स्वादिश्ट था कि सबने तारिफ की The food was so delicious that everyone praised it दिवार का सहारा मतलो Don't lean against the wall दिवार का सहारा मतलो Don't lean against the wall वह मुर्ख की जैसा व्यवाहार कता है He behaves foolishly वह मुर्ख की जैसा व्यवाहार कता है He behaves foolishly उसने अपनी कार एक सेल में बेच दी He sold his car in a sale उसने अपनी कार एक सेल में बेच दी He sold his car in a sale सब कुछ मेरे सर के उपा से निकल गया Everything went over my head सब कुछ मेरे सर के उपा से निकल गया Everything went over my head और कौन वहां जा रहा है Who else is going there और कौन वहां जा रहा है Who else is going there मैंने उसे क्यों नहीं समझाया Why did not I explain to him मैंने उसे क्यों नहीं समझाया Why did not I explain to him क्या उन्होंने मुझसे बहस की Did he argue with me आप कब तक अकेले रहोगी How long will you stay alone आप कब तक अकेले रहोगी How long will you stay alone मुझे उसने खुद बुलाया था He called me himself क्या हम अब पूरी कोशिस करेंगे Will we try our best now क्या हम अब पूरी कोशिस करेंगे Will we try our best now इस पेपर को फाइल से अटेच करो Attach this paper to the file मुझे समझ नहीं आ रहा कि क्या पढ़ू I don't know what to study मुझे समझ नहीं आ रहा कि क्या पढ़ू I don't know what to study मेरे पास बैठने का समय नहीं है I don't have time to sit मेरे पास बैठने का समय नहीं है I don't have time to sit घंटी बच चुकी है क्या Has the bell rung yet? घंटी बच चुकी है क्या Has the bell rung yet? वा सीडियों पर चड़ गया He climbed the stairs मुझे अपने पैसे वापस चाहिए I want my money back मुझे अपने पैसे वापस चाहिए I want my money back मैं तुम्हारी साथ आऊंगा I will come with you मैं तुम्हारी साथ आऊंगा I will come with you क्या तुम्हे यह किताब पसंद है? Do you like this book? क्या तुम्हे यह किताब पसंद है? Do you like this book? वह अंग्री जी बोलता है क्या? Does he speak English? वह अंग्री जी बोलता है क्या? Does he speak English? मोटी मुर्या कम अंडे देती है Fat hands lay few eggs मोटी मुर्या कम अंडे देती है Fat hands lay few eggs मुझे उमीद नहीं थी कि आप पार्टी में आएंगे I did not expect you to turn up at the party मुझे उमीद नहीं थी कि आप पार्टी में आएंगे I did not expect you to turn up at the party मैं आपको शाम साथ बजे लेने आऊंगा I will pick you up at 7pm मैं आपको शाम साथ बजे लेने आऊंगा I will pick you up at 7pm तुम्हें कोशिस करना नहीं छोडना चाहिए You should not give up तुम्हें कोशिस करना नहीं छोडना चाहिए You should not give up आज बहुत गर्मी है चलो घर की अंदर ही रहते हैं जुगार मत लगा उसे अच्छे से ठीक करो जुगार मत लगा उसे अच्छे से ठीक करो वह जल्दी घर पहुँचने के लिए गाड़ी तेज चलाने लगा He cuts corner in driving to reach home early वह जल्दी घर पहुँचने के लिए गाड़ी तेज चलाने लगा He cuts corner in driving to reach home early लेकिन पुलीश ने उसे पकर लिया But the police caught him लेकिन पुलीश ने उसे पकर लिया But the police caught him Light बंद करना मत भूलना Don't forget to turn off the lights Light बंद करना मत भूलना Don't forget to turn off the lights मैम के क्लास में होते हुए बच्चे शोर कर रहे थे Students were making noise in the classroom In presence of मैम मैम के क्लास में होते हुए बच्चे शोर कर रहे थे Students were making noise in the classroom In presence of मैम ये सब सुनी सुनाई बाते हैं These are all here say ये सब सुनी सुनाई बाते हैं These are all here say आज तो मैंने जी भर के आम खाए Today I had mangoes to my heart's content मैं तो वहाँ उसका इंतजार कर कर के पग गया था I was fed up with waiting for her there मैं तो वहाँ उसका इंतजार कर कर के पग गया था I was fed up with waiting for her there मैं तुम्हारी बात क्यों सुनू? Why should I listen to you? मैं तुम्हारी बात क्यों सुनू? Why should I listen to you? तुम मुझे परिशान करने से कभी नहीं चुकते You never miss out on bothering me तुम मुझे परिशान करने से कभी नहीं चुकते You never miss out on bothering me तुम एक ही बात बार बार क्यों पूछ रहे हो Why are you asking the same thing over and over? तुम एक ही बात बार बार क्यों पूछ रहे हो Why are you asking the same thing over and over? अपनी कॉफी पी लो नहीं तो थंडी हो जाएगी Have your coffee or else it will get cold मेरा इरादा तुम्हें चोट पहुचाने का नहीं था I did not mean to hurt you at all मेरा इरादा तुम्हें चोट पहुचाने का नहीं था I did not mean to hurt you at all तुम अपनी बाल कहां से कटवाते हो Where did you get your hair cut from तुम अपनी बाल कहां से कटवाते हो Where did you get your hair cut from उसे यहां रहने को किस ने कहा Who asked her to stay here Who asked her to stay here तुम कितनी बार अपना इमेल चेक करते हो? मुर्ख से मुर्ख इंसान भी इसका जवाब दे सकता है मुर्ख से मुर्ख इंसान भी इसका जवाब दे सकता है होश्या से होश्यार इंसान भी बेवकुफी करता है वह जो जो से दर्वाजा पीट रहा है वह जो जो से दर्वाजा पीट रहा है वह जो जो से चाय के लिए अद्रक कुट रही है आप रहने दो मैंसे कर लूँगी आप रहने दो मैंसे कर लूँगी आप रहने दो मैंसे खा लूँगी अच्छा होगा कि तुम जादा ना बोलो अच्छा होगा कि तुम जादा ना बोलो You had better not speak much क्या मैं आपकी पुस्तक ले सकता हूँ May I take your book मैं तुमें पहले ही बता दूँगी I will let you know beforehand सब कुछ जानते हुए भी उसने मुझे कुछ नहीं बताया He did not tell me anything even knowing everything सब कुछ जानते हुए भी उसने मुझे कुछ नहीं बताया वह देखते ही देखते भाग गया देखते ही देखते कितना अधेरा हो गया देखते ही देखते कितना थेरा हो गया जण चुथकियों में इस काम को कर लूँगी वह यसस चुथकियों में समझ जाएगा वो अपनी बास से मुकर गया वो भी उसके साथ मिला हुआ है वो इसकी लायक नहीं है वो इसकी लायक नहीं है किसी ना किसी को तो पता होगा कही ना कही तो मैं उसे धूंध ही लूँगा तुमने खाना वाना खाया तुमने खाना वाना खाया तुम हमेशा खेल विल में ही लगी रहते हो तुम हमेशा खेल विल में ही लगी रहते हो अगर हो सके तो तुम यहां से चली जाओ अगर हो सके तो तुम यहां से चली जाओ If possible, you leave from here अगर हो सके तो उसे सब सच सच बता देना If possible, tell him everything truthfully तुम रुक रुक कर क्यों दौड रहे हो? Why are you running intermittently? तुम रुक रुक कर क्यों दौड रहे हो? Why are you running intermittently? हवा रुक रुक कर चल रही है The wind is blowing intermittently चाहे तुम खाओ या ना खाओ पैसे तो देने पड़ेंगे Whether you eat or not, money will have to be paid चाहे तुम खाओ या ना खाओ, पैसे तो देने पड़ेंगे Whether you eat or not, money will have to be paid चाहे तुम आओ या ना आओ, सामान भेज देना Whether you come or not, send the goods चाहे तुम आओ या ना आओ, सामान भेज देना Whether you come or not, send the goods मैं नहीं बता सकता कि वो पैसे देगा या नहीं I can't tell whether he will give money or not मैं नहीं बता सकता कि वो पैसे देगा या नहीं I can't tell whether he will give money or not हमें नहीं पता कि वो वहाँ जाता है या कहीं और We don't know whether he goes there or elsewhere हमें नहीं पता कि वो वहाँ जाता है या कहीं और We don't know whether he goes there or elsewhere चाहे मैं जीतूं या हारूं, तुम्हें क्या परिशानी है Whether I win or lose, what's your problem? चाहे मैं जीतू या हारू, तुम्हें क्या परिशानी है? Whether I win or lose, what's your problem? चाहे मैं खाना खाऊं या फिकू, तुम्हें नहीं दूगा Whether I eat the food or throw it, I won't give it to you Whether I eat the food or throw it, I won't give it to you यानि कि तुम परिक्षा में आसफल हो गए That is to say you failed the exam क्यों ना मेरी जगद तुम वहां चले जा Why don't you go there instead of me? वह खुशी कि मारे फूला नहीं समा रहा है He is walking on air वह खुशी कि मारे फूला नहीं समा रहा है He is walking on air क्या आज मैं थोड़ा जल्दी निकल सकता हूं Could I leave a bit early today? क्या आज मैं थोड़ा जल्दी निकल सकता हूं Could I leave a bit early today? वह कभी भी वक्त पर मेरा कॉल नहीं उठाता He never picks my call on time वह कभी भी वक्त पर मेरा कॉल नहीं उठाता He never picks my call on time वह अपनी ही दुनिया में मगन है He is engrossed in his own world वह अपनी ही दुनिया में मगन है He is engrossed in his own world मेरे घुटने में फोड़ा हो गया है I have got an ulcer in my knee मेरे घुटने में फोड़ा हो गया है I have got an ulcer in my knee तुम अभी तक वहां क्यों नहीं जा पाई हो Why haven't you been able to go there yet तुम कितने दिन के छुटी ले सकते हो How many days off can you take तुम कितने दिन के छुटी ले सकते हो How many days off can you take उसे इस बारे में सब पता है He knows all about it उसे इस बारे में सब पता है He knows all about it अब तुम हद पार कर रही हो Now you are crossing the limit मैं ज्यादा नहीं बोलती I don't speak much किस बात पर पश्टा रही हो What are you regretting for किस बात पर पश्टा रहे हो What are you regretting for उसकी पोल खुलने वाली है He is going to be exposed कि पे अपना मास्क पहनो Please wear your mask वह मेरी तरफ आ रही है She is coming towards me वह मेरी तरफ आ रही है She is coming towards me वह तुम्हारे साथ नहीं जाएगी She will not go with you वह तुम्हारे साथ नहीं जाएगी She will not go with you क्या तुम मेरी नकल कर रहे हो Are you imitating me? क्या तुम्हारे साथ नहीं जाएगी I am afraid of snakes मुझे सापों से डर लगता है I am afraid of snakes इसमें मेरा कोई हाथ नहीं है I am not involved in this इसमें मेरा कोई हाथ नहीं है He must be taught a lesson उसे सबक सिखाना जरूरी है He must be taught a lesson हमारे किसी अपने नहीं हमारी चुगली की One of our own backbited us हमारे किसी अपने नहीं हमारी चुगली की One of our own backbited us एक طरब से उसकी बास सही है In a way he is right एक तरह से उसकी बास सही है In a way he is right एक तरीके से हमारा वहां जाना ठीक नहीं है In one sense, it's not right for us to go there एक तरीके से हमारा वहां जाना ठीक नहीं है In one sense, it's not right for us to go there दिन भर यहां बैठने का कोई फाइदा नहीं It is no use sitting here all day long दिन भर यहां बैठने का कोई फाइदा नहीं It is no use sitting here all day long दिन भा तुम करते ही क्या हो What do you do all day long? बहुत पहले यहां कुछ भी नहीं हुआ करता था Way back, there used to be nothing here बहुत पहले यहां कुछ भी नहीं हुआ करता था Way back, there used to be nothing here बहुत पहले यहां बस खेट ही खेट थे Way back, there was nothing but fields here बहुत पहले यहां बस खेट ही खेट थे Way back, there was nothing but fields here जरूर मैंने तुम्हें इस बारे में बताया होगा, याद करो I must have told you about this, recall it जरूर मैंने तुम्हें इस बारे में बताया होगा, याद करो I must have told you about this, recall it क्या आज मैं थोड़ा जल्दी निकल सकता हूं? Could I leave a bit early today? क्या आज मैं थोड़ा जल्दी निकल सकता हूं? Could I leave a bit early today? चूना हम कहीं बाहर घूमने चले Why don't we go out somewhere? क्यूना हम कहीं बाहर घूमने चले Why don't we go out somewhere? यानि कि तुम यहां नहीं रुकोगे That is to say you won't stay here यानि कि तुम यहां नहीं रुकोगे That is to say you won't stay here यानि कि तुम उनके बेटे हो That is to say you are his son यानि कि तुम उनके बेटे हो That is to say you are his son मैंने सुबह पाँच बज़े का अलाम लगाया था I set the alarm for 5 a.m. मैंने सुबह पाँच बज़े का अलाम लगाया था I set the alarm for 5 a.m. मैंने गलती से अलाम बंद कर दिया था I accidentally turned off the alarm मुझे यकीन है मैंने सुने से पहले अलाम लगाया था I am sure I set the alarm before I slept मैंने सुने से पहले अलाम लगाया था I am sure I set the alarm before I slept मैं कल से पक्का पढ़ाई किया करूंगा I will definitely study from tomorrow onwards मैं कल से पक्का पढ़ाई किया करूंगा I will definitely study from tomorrow onwards उसे दो बज़े तक यहां होना चाहिए He should be here by 2 o'clock उसे दो बज़े तक यहां होना चाहिए He should be here by 2 o'clock तुम्हें इस नौकरी के लिए आवेदन देना चाहिए You should apply for this job तुम्हें इस नौकरी के लिए आवेदन देना चाहिए You should apply for this job ऐसा कुछ भी नहीं है जो मुझे पसंद नहीं There is nothing that I like ऐसा कुछ भी नहीं है जो मुझे पसंद नहीं There is nothing that I like तुम पहले नहीं पूछ सकते थे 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 वो मेरे पडोस में रहता है He lives in my neighborhood वो मेरे पडोस में रहता है He lives in my neighborhood वो अकीलापन महसूस करता है He feels lonely वो अकीलापन महसूस करता है He feels lonely वो जल्द ही ठीक हो जाएगा He will be get well soon वो जल्द ही ठीक हो जाएगा He will be get well soon उसने मुसे मिलने का वादा किया She promised me to meet उसने मुसे मिलने का वादा किया तुमसे मिलकर माफी मागने थी मुझे लगा तुम समझोगी मुझे लगा तुम समझोगी तुम्हारे लिए समय की कोई माइने नहीं तुम्हारे लिए समय की कोई माइने नहीं तुम्हे यहां रखने को किसने बोला? इसे इसकी जगह पर रखो पुट इट बैक इन इट्स प्लेज इसे इसकी जगह पर रखो पुट इट बैक इन इट्स प्लेज पेमिंट कब तक आएगा? सच तो यह है वो बहुत मश्रूफ है सच तो यह है वो बहुत मश्रूफ है सच तो यह है मैने तुम्हे पहचाना नहीं यही तो तुम अकसर भूल जाते हो यही तो तुम अकसर भूल जाते हो कोई कुछ भी कहे मैं अपने सपने पूरे करूंगा हमें दूर दूर से ग्राहक ढूंदने होंगे मैं इसे महंगा समझता था अब पश्टाने से क्या फाइदा जो है सो है यह वही लड़की है जिसकी माँ टीचर है यह वही लड़की है जिसकी माँ टीचर है मैं तुम्हें फुरसत में बताऊंगा तुम्हें उसे खामखा डाट दिया यह स्कोल्डेड हीम अननिसेसरी ली तुम्हें खामखा उसे डाट दिया यह स्कोल्डेड हीम अननिसेसरी ली चीनी जरह बचा के इस्तेमाल करो यूज सम सुगर स्पेर रिंगली मुझे कुछ किरानी का सामान खरीडना है मैं उपर की ओज जा रहा हूँ मैं उपर की ओज जा रहा हूँ I am going upwards Translate it, हिच की चाव मत इसका अंसर अब कॉमेंट्स में जरूर बता है वीडियो ची लही तो प्लीज लाइक, सब्सक्राइब और शेर जरूर करे Thank you